मेरे साथ मौजूद हैं युवक कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर विक्रांत भूरिया, जो इन दिनों सुर्खियों में हैं। सुर्खियों में इसलिए हैं क्योंकि युवक कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष रहते अपने संगठन के साथ उन्होंने रानी कमलापति रेलवे स्टेशन पर ट्रेन रोकी। एक एफआईआर जीआरपी भोपाल ने उनके खिलाफ लॉन्च की और 26 मार्च को उनको झाबुआ से गिरफ्तार किया गया। लेकिन गिरफ्तारी के तरीके को लेकर बवाल हुआ और जिस तरीके से सब कुछ हुआ, उसके बाद शाम को, देर शाम को उसी दिन कोर्ट ने उनकी गिरफ्तारी को अवैधानिक करार देकर उन्हें बगैर मुचलके के रिहा कर दिया। तो इस पूरे एपिसोड पर, पूरे मामले पर हम डॉक्टर विक्रांत भूरिया से बात करेंगे। डॉक्टर साहब, ये आपको क्या लगता है कि जो गिरफ्तारी हुई वो किस तरीके थी? क्या राजनीतिक गिरफ्तारी थी या पुलिस अपना काम कर रही थी?
देखिए, ये जो गिरफ्तारी करी गई है, ये एक तरह से जो युवाओं की, आदिवासियों की आवाज़ उठाते हैं, उनकी आवाज़ बंद करने का एक प्रयास था। बीजेपी सरकार और प्रशासन एक नज़ीर बनाना चाहते थे कि जो भी हमारे विरुद्ध जाएगा उसको कहाँ से भी हम उठाकर लेकर आकर उसको जेल में बंद कर देंगे। और जिस तरह से नियमों का बिल्कुल पालन नहीं करा गया और जितनी पुलिस भोपाल से भेजी गई, इतनी पुलिस तो शायद अगर वो नीरव मोदी और मेहुल चौकसी के लिए भेजते तो चौदह हज़ार करोड़ लेकर वो देश से नहीं भागते। और सबसे चौंकाने वाली बात ये थी कि भोपाल से यहाँ भेजा गया। अगर वो पहले सूचना करते कि आप भोपाल में आइए तो हम खुद भोपाल पहुँच जाते, पर वो जानबूझकर पुलिस को भेजा गया, बताने की कोशिश करेगी कि हमारी सरकार कितनी ताकतवर है, पुलिस कितनी ताकतवर है और हम कोई भी निर्णय ले सकते हैं, चाहे उसके लिए संविधान को ताक पर रखना पड़े, नियमों को ताक पर रखना पड़े। जब सुबह वो यहाँ पर आए और ले गए, पूरे रास्ते में ज़बरदस्त प्रदर्शन हुए और लगातार लोग ने अपना विरोध दर्ज करा। और जब भोपाल पहुँचे तब पूरा दिन होने के बाद जब भोपाल हम पहुँचे तो पुलिस को ये जानकारी ही नहीं थी कि उनको ले कहाँ जाना है। पहले हबीबगंज थाने ले गए, रानी कमलापति स्टेशन ले गए।
अब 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 ये कहने की कोशिश कर रहे हैं कि कहीं और से निर्देश ले रहे थे वो।
तो हम गाड़ी में बैठे थे और लगातार उनके पास फ़ोन आ रहे थे, निर्देश उनको मिल रहे थे और बिना निर्देशों के पुलिस ये कार्रवाई कर ही नहीं सकती थी। और इसमें बहुत ऊंचे लेवल पर गृह मंत्री और शिवराज सिंह चौहान जी का भी इसमें लिख पाए गए हैं कि वो लोग के माध्यम के उनके हस्तक्षेप के बिना ये कार्रवाई हो ही नहीं सकती थी। क्योंकि आपने मध्य प्रदेश में कितनी कार्रवाई ऐसी देखी होगी कि भोपाल से पुलिस जाकर किसी को गिरफ्तार करने जाती है, पर वो यहाँ पर उन्हें भेजा। और यहाँ पर सबसे बड़ी दिक्कत की बात यह है कि मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि उनके पास सीधे-सीधे निर्देश आ रहे थे, क्योंकि जब अगर उनके पास सीधा निर्देश होता तो वो किसी एक थाने पर ले जाते ना। हबीबगंज पर रुक पाए वो, फिर बोलते हैं कि हम भोपाल स्टेशन पर वहाँ नहीं रुक पाए, फिर उनको भी जानकारी नहीं थी, वो स्पेशल कोर्ट बैठ गया।
तो कोर्ट रूम में क्या हुआ वो आप ही से जानेंगे क्योंकि आप वहाँ पे मौजूद थे, वो उसके डिटेल थोड़ा दर्शकों को बताइए।
देखिए, कोर्ट में बहुत ही चौंका देने वाले निर्णय हुए और जब हमको कोर्ट ले जाया गया, क्योंकि बीजेपी ने पूरा प्लान बनाया था, प्रशासन और सरकार ने पूरा प्लान बनाया था कि गिरफ्तारी इस रविवार को हो ताकि रविवार को किसी तरह का कोई कोर्ट नहीं लगे। भोपाल में वकीलों की हड़ताल भी चल रही, तो उन्होंने पूरा सुनियोजित तरीके से इस तरह करा ताकि ये सीधे-सीधे जेल भेजे और एक आ, मैसेज दें कि डराने का मैसेज दें, लोकतंत्र को डराने का मैसेज दें, जो सच बोलते हैं उनको डराने का मैसेज दें। पर हमने एक चीज़ ठान ली थी कि हम सच के साथ हैं, सच की लड़ाई लड़ रहे हैं, तो अगर जेल भी भेजेंगे तो हम बिल्कुल चले जाएंगे, हंसते हंसते चले जाएंगे। जब कोर्ट में हम गए तो वहाँ जज साहब ने हमसे पूछा कि आपको वकील चाहिए, तो हमने वकील का मना कर दिया, हमें वकील नहीं चाहिए। जब उन्होंने पूछा कि आप आपको अपनी ज़मानत की अर्ज़ी देनी है, तो मैंने बोला हमको ज़मानत की अर्ज़ी नहीं देनी है। उन्होंने बोला कि आप अपने पक्ष में कुछ कहना चाहते हैं, तो मैंने बोला नहीं, मैं अपने पक्ष में कुछ नहीं कहना चाहता हूँ, जो सच है और जो आपको सत्य लगता है आप उसके हिसाब से आप अपने हिसाब से आप कार्रवाई करें। और जब उनका निर्णय आया वो ज़बरदस्त चौंका देने वाला था कि उन्होंने सीधे-सीधे एक लाइन में अपना जजमेंट सुनाया कि ये जो कार्रवाई और ये जो गिरफ्तारी सरकार द्वारा और पुलिस प्रशासन द्वारा करी गई है बिल्कुल भी असंवैधानिक है, संविधान के विरोध हैं, नियमों के विरोध हैं और सब कुछ ताक पर रखकर पुलिस ने ये कार्रवाई करी है। और सबसे चौंका देने वाली बात ये थी, जो अधिकारी मुझे गिरफ्तार करने आए थे वो यहाँ पर झाबुआ में कहते कहकर गए कि हमको न्यायालय से आदेश है और हम न्यायालय के आदेशों का पालन कर रहे हैं। ऐसा क्या हो जाता है कि सुबह वो जिस न्यायालय का जिक्र कर रहे थे, रात तक वो न्यायालय का निर्णय आ जाता है कि आपने बिल्कुल भी संविधान का भावना अनुसार काम नहीं करा है, नियम के, के हिसाब से काम नहीं करा। उनको फटकार लगाकर उनको शो कॉज नोटिस भी जारी होता है और ये भी कहा जाता है कि जो जमानत दे रहे हैं हम डॉक्टर विक्रांत भूरिया को, वो बिना शर्त के, बिना मुचलके के उनको जमानत दे रहे हैं। तो ये अपने आप में पूरे सिर्फ मध्य प्रदेश के लिए नहीं, ये पूरे देश में इसका एक संदेश गया है कि किस तरह से जो सच की लड़ाई लड़ते हैं, राहुल जी सच की लड़ाई लड़ते हैं, उनको जेल, जेल में डालने का प्रयास करा। हम मध्य प्रदेश में सच की लड़ाई लड़ते हैं, युवाओं की, आदिवासियों की लड़ाई लड़ते हैं, हमें जेल में डालने का प्रयास करा गया। पर अब डरने वाले नहीं है और अगर पुलिस गलत काम करेगी तो उसको मुंह तोड़ जवाब प्रशासन और पुलिस को हम निश्चित तौर पर देंगे।
तो एक सवाल ये भी बनता है कि जब पुलिस ने, आप कह रहे हैं कि गलत तरीके से आपको हिरासत में लिया, उसको अधिकार नहीं था, कोर्ट ने अवैधानिक बताया, तो ऐसे पुलिस ऑफिसर्स के खिलाफ आप कोई लीगल मूवमेंट करेंगे?
निश्चित तौर पर इसमें बड़ी धाराएं लगती हैं पुलिस पर, क्योंकि इसमें जो धाराएं लगती हैं वो बहुत बड़ी इसलिए लगती हैं क्योंकि इसमें आपका कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट भी लगता है, उसमें S T S C atrocity act भी लगता है और ये जो धाराएं हैं ऐसी धाराएं हैं कि इनका पूरा करियर ख़त्म कर सकती हैं, इनको पुलिस नौकरी से बाहर कर सकती हैं। तो निश्चित तौर पर हम उन चीज़ों पर अभी हमारी बात चल रही है और इसमें लीगल एक्शन हम निश्चित तौर पर लेंगे।
तो ये पूरा घटनाक्रम हो गया। अब आगे जो चुनावी साल है, छः महीने बचे हैं, तो क्या युवक कांग्रेस अगला कौन सा बड़ा आंदोलन करने जा रही है?
देखिए, अब तो आंदोलन शुरू हो गए हैं और लगातार हमारे बड़े बड़े आंदोलन चलते रहेंगे और जब जब ये इस तरह की कुछ भी ज़्यादती करेंगे या फिर किसी का भी शोषण करने का प्रयास करेंगे, यूथ कांग्रेस पूरी ताकत से सड़कों पर निकलेगी और अगर ज़रूरत पड़ी तो जेल भरो आंदोलन भी हम करेंगे।
तो आपने डॉक्टर विक्रांत भूरिया को सुना इस पूरे एपिसोड में जो उनकी गिरफ्तारी का था, उन्होंने अपनी पूरी राय बताई। अब आपकी राय कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताएँ।